डबलो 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 आई-पी एड्रेस, होस्ट, सर्वर, स्ट्ट्टिपीएस क्या आप भी जानते हों इनका मतलब इंटरेट में एक इंटरेट यूजर के लिए ये जानना बहुत ही ज़रूरी है तो आज इस वीडियो में आपको इंटरेट ग्यान देने वाला हूँ तो जानने के लिए वीडियो को लास तक दिखते रहे हैं हेलो गाइस मेरे नम है मनोज सारू और हमेशा की तरह टेक्नोलजी गान चनल में आपका स्वागत है सबसे पर आता है www अगर आप किसी वेबसाइट को ओपन करते हो किसी भी लिंक पर क्लिक करते हो तो जैसे वेबसाइट open करता है तो उसके URL पर ध्यान देना होँ उपर कि साइट में वहां पर आपको www यानि कि www लिखा हुआ जरूर दिखा देगा तो इसका फुल फॉर्म होता है वो होता है World Wide Web अगर हम इसे टेक्निकली समझे तो यह एक information system होता है या फिर कहलो collection of data होता है जहाँ पर कई सारे photos, videos, documents इन सभी का जो link है वो basically store रहता है या फिर कहलो save रहता है जिसे एक basically हम एक URL यानि की एक link के माध्यम से access कर पाते हैं for example मालीजे यह internet है अब इस internet में हजारों लाखों करोडों website है तो इन सभी website में बहुत सारे photos, videos, content, text, files, documents है यह जो सारे documents, file, photos, videos है यह सभी अपने-पने server पे जहां पे इनका server है वहाँ पर store रहता है अब इन सभी चीज की जो भी information है मतलब इसे कैसे access करना है इसका URL का है यह सारा का सारा जो details है वो basically online www यानि की worldwide web में store रहता है और इसे access करने के लिए basically एक address की जरुत होती है जिसे हम URL कहते है तो यहाँ पर simple सा मतलब है कि आप internet में जो भी website open करते हो किसी भी link पर click करते हो कोई भी file download करते हो कोई भी video देखते हो article पढ़ते हो किसी भी website को open करते हो उसका specific URL होता है एक address होता है जिसे हम URL कहते है और URL का full form होता है Uniform Resource Locator जैसे कि आपको नाम से ही पता चल रहा है Uniform Resource Locator यानि कि resource को locate करना ढूंड़ना अब यह जो सारी information होती है वह basically store होती है यहाँ पर worldwide web में यानि कि www में अब यहाँ पर आप किसी भी website को access करते हो तो वहाँ पर आपको दो चीजे और देखने को मिलेगी एक है HTTP और दूसरा है HTTPS अब यहाँ पर यह HTTP और HTTPS क्या है इन दोनों में क्या difference है HTTP का full form होता है Hyper Text Transfer Protocol जैसे कि आपको नाम से ही पता चल रहा है Transfer Protocol Transfer का Simple मतलब होता है Internet की दुनिया में फाइल को एक जगे से दूसरी जगे भीजना यहाँ पर protocol का मतलब होता है set of rule जैसे कि आपको नाम से पता चल गया होगा इनकी definition भी पता चल गई है तो Simple Funda यह है कि Internet की दुनिया में जो भी आप text बेचते हो जो भी आप file बेचते हो एक जगे से दूसरी जगे या फिर आप एक computer की file को दूसरे computer से access करते हो तो यहाँ पर जो file है वो ट्रांसफर हो रहा है एक जगे से दूसरी जगे तो इसके लिए basically एक set of rule बना जाता है Internet में यहाँ पर आप मेरी वीडियो को देख पा रहे हो तो जो मेरी वीडियो है वो आपके पास कैसे पहुंची कैसे आप उसे access कर सकते हो उसके लिए Internet में एक rule बनाया गया है एक नियम बनाया गया है तो यह सारी जो चीजे होती है नियम होती है वो basically HTTPS में आती है और इसी के मा जारा basically एक rule को follow करता है तभी Internet काम कर पाता है अब यहाँ पर मान लिजे आपने Internet की दुनिया में एक online form भरा और उसमें कुछ details डाली वहाँ पर आपने form भरके उसे submit करते है और वो जो सारा data है वो basically आपने server में भीज दिया तो यहाँ पर आपका जो data है एक जगे से दूसरी जगे जा रहा है तो यहाँ पर मान लिजे कोई hacker बैठा पड़ा है कोई third party person बैठा पड़ा है बीच में अगर आपका data चुरा ले बहुत ही confidential data है आपका pen card मान लो या फिर आपका अधार card मान लो या फिर आपकी bank details मांग लो बहुत सारी confidential details होती है तो वो जो data है वो एक जग GPS का इस्तिमाल किया जाता है जिसका full form होता है hyper text transfer protocol secure मतलब आप जो भी data transfer कर रहे हो वो पूरी तरह से secure है encrypted है वो किसी उस data को कोई भी third party person या फिर बीच से hacker चुरा नहीं सकता आप यहां से transfer कर रहे हो एक जगह से तो वो सीधा server के पास ही जाएगा उसे बीच में कोई भी खो होगा encrypted होगा बीच से कोई भी hacker या फिर थर परसन उसे चुरा नहीं सकता है इसलिए आपने नोटिस किया होगा बड़ी बड़ी जित्ती भी website होती है जहां पर भी payment का काम होता है जहां पर आप अपने debit card credit card की information डालके online payment करते है उन सभी के website में देखना वहां पर आपको एक information encrypted होगी कोई भी बीच से उसे चुरा नहीं सकता नेक्स आता है client और server internet की दुनिया में आपने इन दो वर्ड को भी बहुत बार सुना होगा लेकिन क्या आप जानता है इनका actual मतलब क्या होता है चले मैं आपको इनको simple और बहुती easy तरीके से और बहुती चोटे example के माधियम से समझाता हूँ for example मालीजे यहां पर आप एक mobile shop पे गए तो mobile shop पे बहुत सारे phone पड़े रहते हैं तो यहां पर आप mobile shop पे जाके mobile वाले से बोलते हो कि मेरे को यह mobile दे दो यह mobile दिखा दो तो जो shop वाला होता है जिसका भी mobile दुकान होता है वो आपको mobile दिखा देता है तो अपर him Chapter shop पे बेजंदे आप पेस के लुए आप क्लाईन के लाओ कि लाओगे तो यहां पर सभी लोग करते हो एक request करते हो तो जो भी request करता है खो Kylie के लाता है और उस request को जो भी response करता है पर जबाब देता के आपको दिखा दिता है तो वो आपको शो करके दिखा दिता है तो वो basically server कहलाता है तो यहाँ पर request और respond होता है मतलब आप उससे सवाल पूछते हो वो आपको ज़वाब देता है या फिर आप उससे चीजे मांगते हो वो तो आपको चीज देंक देता है। आपको चीज देता है इसेे हैं काम होता है। जो ख्लाइन होता है वो ब्राउजर होता है। और आप करते अब आपको फाइल चौन होता है। वह इंटरनेट के किसी सर्वर पर यह कहीं सर्वर पर वह बेसिकली सेव रहता है स्टोर रहता है तो जैसे आप रिक्वेस्ट करोगे उस लिंक पर क्लिक करोगे तो आपने सर्वर को बोला कि मेरे को यह फाइल दिखा तो वह आपको फाइल दिखा देता है वह फाइल अब कहा कहां स्टोर है कहां सेव है वो सारा का सारा सर्वर कहलाता है जिस तरह से वो मोबाइल जिस भी मोबाइल शॉप में स्टोर है उसी मोबाइल शॉप से उसने आपको दिखा दिया सेम यहां पर जो सर्वर है वो बेसिकली मोबाइल शॉप है और जो रिक्वेश्ट कर रहा है या सर्वंद्थ और क्लाइंट का क्या चक्कर है next राता है आईपी एड्रेस HU एंटरेट की दुनिया में एपने आंपी एड्रेस के वारे में भी भाट बसुना होगा क्यों तो इड्रेश का फूल फॉर्म होता है एक यूनीक एड्रेस होता है, जिसे basically हम IP address कहता है, इसी address से आपकी internet की दुनिया में पहचान होती है, और आप internet पे कुछ भी access करते हो, तो वहाँ पर आपको पदा चल पाता है कि या यह user है, इस country से है, और इसका IP address यह है, और यह जो IP address basically provide किया गया है, यह इस device के लिए provide किया होगा, तो यहाँ पर fraud के वक्त आपने सुना होगा कि यह इस computer से access किया गया है, उस computer से हमारे server को access किया गया है, hack किया गया है, तो उन्हें पता कैसे चल पाता है, तो यह जो सारी चीज़े है basically एक IP address याने कि एक address होता है, unique address, उसी के वज़े से पता चलता है, तो यहाँ पर या फिर कोई भी fraud करने की कोशिश करता है, या फिर किसी को भी hack करने की कोशिश करता है, तो ऐसे में उसे track किया जा सके, पकड़ा जा सके, उसकी location बता किया जा सके, हाला कि IP address को बदलने के कई सारे तरीके हैं, आप सभी लोग को पता ही है, अब यहाँ पर IP address भी कई प्राइवेट IP address हो गया, डाइडिमिक हो गया, स्टैटिक IP address हो गया, यहाँ पर सिंबल मतलब समझो, IP address होता है, वो हार एक डिवाइस के लिए यूनिक होता है, और इसी से आपकी पहचान होती है, इंटरनेट की दुनिया में, और आप इंटरनेट को एक्सेस कर पाते हैं, तो दोस्तों यह था इंटरनेट ग्यान, होप आपको वीडियो पसंद आएगा, अगर हाँ, तो यह लाइक जरू कर देना, चैलो को सब्सक्राइब कर लेना, और वीडियो को शेयर कर देना ता कि लोगों को ज्यादा ज्यादा लोगों तक जानकारी पहुंचे कुछ भी कर दो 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 झाल झाल झाल